सो फ्रेंड्स, आपने यूट्यूब पर biogas यानी कि गोबर गैस बनाने के काफ़ी सारे वीडियो देखे होंगे जिसमें काफ़ी सारी गैस बन जाती है और वो बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करती है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप वही biogas घर पर बनाते हैं तो बिल्कुल भी गैस नहीं बनती है और थोड़ी बहुत गैस बन भी जाती है तो बिल्कुल भी वर्क नहीं करती है। आखिर ऐसा क्यों, क्या है इसकी सच्चाई? इस video में हम आपको इसकी Reality बताने वाले हैं और हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि biogas को किस तरीके से बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स यार video के अंत तक बने रहिए और video पसंद आए तो video को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो आइए फिर अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक बड़ी खाली प्लास्टिक की बोतल ले रहे हैं और फिर हम ले रहे हैं एक आईबी सेट जो कि आपको मेडिकल शॉप पर बीस रुपए में आसानी से मिल जाएगा, या फिर आप डॉक्टर के पास से यूज की हुई ले सकते हो जो कि आपको एकदम फ्री में दे देगा। और इस आईबी सेट को हमें क्या करना कि जो हमारी प्लास्टिक की बोतल है उसके ऊपर साइड इसे कुछ इस टाइप से फिक्स करना होगा। तो इसे फिक्स करने के लिए हम इसका कैप को खोल ले रहे हैं और इस कैप पर जो हमारी सोल्डरिंग आयरन होती है उसकी मदद से इस पर एक होल कर दे रहे हैं। और जो हमारा आईबी सेट है इसे क्या करना है कि इस होल पर अच्छी तरीके से फिक्स कर देना है कुछ इस टाइप से। और ये ऐसा ही फिक्स बना रहे तो हम क्या करते हैं कि इसके चारों तरफ हम फेविक्विक को लगा दे रहे हैं और इसे अच्छे तरीके से चिपका दे रहे हैं। और इसमें हम क्या करते हैं कि हल्की हल्की धूल को भी डाल दे रहे हैं ताकि ये अच्छे तरीके से चिपक जाए और एकदम एयर प्रूफ बनाना है, एयर बाहर नहीं निकलनी चाहिए। और इसे क्या करना है कि फिर अपनी बोतल पर इस कैप को कस देना है और कसने के बाद हमारा ये मिनी गोबर गैस प्लांट बनकर तैयार हो चुका है। तो इसे हम क्या करते हैं फ़िलहाल अभी साइड में रख दे रहे हैं। और फिर हम ले रहे हैं ये गाय की पोटी। सॉरी दोस्तों, मजाक कर रहा था, इसे गाय की पोटी नहीं गोबर बोलते हैं। वैसे बात दोनों एक ही है, पोटी या गोबर। और फिर हम ले रहे हैं एक बाल्टी और इस बाल्टी के अंदर इस गोबर को डाल देना है। तो इसे हम फटाफट से बाल्टी के अंदर गोबर को डाल दे रहे हैं। और फिर इसके अंदर हमें क्या करना है, करीब एक लीटर पानी को भी डाल देना है। तो हमने पानी को डाल दिया है। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर ले रहे हैं। आप चाहो तो लकड़ी की मदद से भी इसे घुमा घुमा कर अच्छी तरीके से मिक्स कर सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स हमने हाथ में पन्नी अन्नी पहन लिया तो इसे हम हाथ से ही अच्छी तरीके से मिक्स कर दे रहे हैं। तो भाइयों आप देख सकते हो कि हमने गोबर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और एक कुछ इस टाइप का बनकर तैयार हो चुका है। अब हमें लेना है वही वाला अपना मिनी गोबर गैस प्लांट और इसके कैप को खोल लेना है और इस गोबर को इसके अंदर डालना होगा। तो हमें लेना है एक चुंगी, लेकिन फ्रेंड्स हमारे पास चुंगी नहीं है तो हमने एक छोटी वाली प्लास्टिक की बोतल को ऊपर साइड से कट कर लिया है और चुंगी के जैसे इसे बना लिया है और इसे अपनी बड़ी वाली बोतल पर हमने फिक्स भी कर दिया। अब इस चुंगी की मदद से हमें क्या करना है, गोबर को अपनी बड़ी वाली बोतल के अंदर डाल देना है। तो आपको धीरे-धीरे गोबर को इसके अंदर डाल देना है। अगर आप ज़्यादा डाल देते हो तो ये ऊपर साइड ही रुक जाता है कुछ इस टाइप से। तो हमें क्या करना है कि इसके अंदर हमें धीरे-धीरे गोबर को, सारा गोबर को इसके अंदर डाल देना है।
तो फ्रेंड्स, हमने गोबर को बोतल के अंदर भर लिया है, लेकिन इसे हमने फुल नहीं भरा है, थोड़ा खाली रखा है, तो आपको भी थोड़ा खाली रखना है। और इसकी जो चुंगी है उसे हम निकाल करके अलग कर दे रहे हैं। और फिर हम ले रहे हैं आईबी सेट, और इस आईबी सेट का जो कंट्रोलर है इसकी मदद से इसे हम क्या कहते हैं पूरा ही ऑफ कर दे रहे हैं, बिल्कुल भी इससे गैस नहीं निकलनी चाहिए। और जो इसका कैप वाला हिस्सा है इसे हम बोतल पर कस दे रहे हैं। तो इसे कसने से पहले हम क्या करते हैं कि जो इसके अंदर हवा भरी हुई है उस हवा को हम पूरा ही निकाल दे रहे हैं और फिर इस कैप को अच्छे तरीके से कस दे रहे हैं एकदम टाइटली, ताकि इसके अंदर एयर नहीं जानी चाहिए और ना ही इससे लीकेज होनी चाहिए। तो इसे हम अच्छे तरीके से कस दिया है और आप देख सकते हो इसके अंदर बिल्कुल भी एयर नहीं बची हुई है और जो हमारी बोतल है ये पूरी ही पिचक चुकी है। अब हम इसे तीन चार दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कितनी गैस बन पाती है। तो फ्रेंड्स, आज हमें पूरे चार दिन हो चुके हैं और आप देख सकते हो कि बोतल के अंदर बहुत थोड़ी सी ही गैस बन पाई है और इसे भी हम जला करके देखते हैं कि ये काम करती है नहीं। तो हम जैसे ही आईबी सेट को खोलेंगे तो पहले ये अपने अंदर हवा को भरेगा। तो इसे हम क्या करते हैं कि एक हाथ से अपनी बोतल को दबाएंगे और दूसरे हाथ से आईबी सेट को खोलेंगे और फिर इसमें हम आग लगा करके देखते हैं कि जलती है या नहीं। तो आप देख सकते हो कि इसे थोड़ी थोड़ी जल रही है, तो शायद आपको दिख नहीं रही होगी। और अब आप देख सकते हो कि ये आपको दिख रही होगी कि हल्का हल्का ही जल रही है, उतना अच्छा वर्क नहीं कर रही जितना अच्छा यूट्यूब पर आपको दिखा देते हैं। तो अब हम बताने वाले हैं कि यूट्यूब पर आपको किस तरीके से पागल बनाया जाता है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि वीडियो को ऑफ़ करके इस कैप को खोल लेते हैं और फिर लेते हैं वो कैल्शियम कार्बाइड। ये है फ्रेंड्स कैल्शियम कार्बाइड, जो कि आपको गैस वेल्डिंग की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। और इस कैल्शियम कार्बाइड को क्या करते हैं, इस बोतल के अंदर डाल देते हैं, जिससे ये पानी से मिक्स होता है और इसके अंदर एक एसिटिलीन गैस बनती है। तो आप देख सकते हो हमने जैसे ही कैल्शियम कार्बाइड को डाला इसके अंदर गैस बनना स्टार्ट हो चुका है और एक गैस आपको निकलती हुई दिख रही होगी। तो इसे हम क्या कहते हैं कि पूरी गैस को पहले हम निकाल देते हैं और फिर आईबी सेट के कैप को हम कुछ इस टाइप से इस पर कस दे रहे हैं और हमें अच्छे तरीके से टाइटली इसे कस लेना है, इससे बिल्कुल भी गैस लीकेज नहीं होनी चाहिए। और आप देख सकते हो कि बोतल के अंदर काफ़ी सारी गैस बन चुकी है और ये अभी और भी बनती जा रही है। तो आप देख सकते हो कि ये काफ़ी सारी गैस इसके अंदर बन चुकी है और ये बोतल भी टाइट हो चुकी है। फ्रेंड्स, आपको कैल्शियम कार्बाइड ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो हमारी बोतल भी फट सकती है। तो आप देख सकते हो कि हमारी बोतल के अंदर काफ़ी सारी अच्छी तरीके से गैस बन चुकी है। अब हम इसे जला करके देखते हैं। तो जो हमारा आईवी सेट है इसे हम हल्का हल्का खोलते हैं और फिर इसे हम लाइटर की मदद से जलाते हैं। और आप देख सकते हो कि जो हमारा गैस है ये जलना स्टार्ट हो चुकी है। और इसी तरीके से आपको biogas बताते हैं। ये biogas नहीं है, दरअसल ये फ्रेंड्स एसिटिलीन गैस है, जो कि आप देख सकते हो biogas के नाम से आपको यूट्यूब पर दिखा देते हैं। और ये आप देख सकते हो कितने अच्छा वर्क कर रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि गोबर गैस नहीं होती है, गोबर गैस होती है, लेकिन इसे बनाने के लिए इसके बहुत ही बड़े-बड़े प्लांट होते हैं। अगर इतने छोटे से प्लांट में इतनी सारी गैस बनने लगे तो फिर हम एलपीजी गैस के सिलेंडर क्यों लें, वो 800 से 900 रुपये तक का पड़ता है। हम ऐसे ही प्लांट बना करके अपने घर के खाना बनाने के लिए यूज में ना ले लें। लेकिन फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है। गोबर गैस बनती तो इसी तरीके से है, पर उसे बनाने के लिए उसके बहुत ही बड़े-बड़े प्लांट होते हैं और कई क्विंटल गोबर में कुछ लीटर गैस ही बन पाती है। और इसी वजह से हमारे भारत में ये biogas सक्सेसफुल नहीं है। अगर ये सक्सेसफुल होता तो फिर एलपीजी गैस की जगह पर हमारी ये biogas ही हमको मिलती। और आपको यूट्यूब पर ये फेक वीडियो दिखा देते हैं जो कि इतने छोटे-छोटे प्लांट में इतनी सारी गैस आपको बना करके दिखा देते हैं। वो इस तरीके से कैल्शियम कार्बाइड डाल करके आपको ये biogas बताते हैं और लाखों व्यूज़ ले जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली video मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।